हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों, आज हम शुरू करने जा रहे हैं tulsicomics में tausi सीरीज़ की कॉमिक जी एटीन की वापसी। इसके पहले की जितनी भी tausi की कॉमिक्स है वो आपको tausi की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। जी एटीन की वापसी। इच्छाधारी सांप tausi सर्प देश का राजा था और अप्सरा उसकी रानी थी। अप्सरा, अगर ठीक समय पर स्वामी ब्रह्मदेव ने हमारी मदद न की होती तो बड़ा संकट आ जाता, किंतु मकड़ा को तो आपने द्वंद्व में पराजित करके भी जिंदा छोड़ दिया। उसने मेरा अपहरण किया था स्वामी। मकड़ा को मृत्यु दंड मिलना चाहिए था, जिस तरह रावण को भगवान राम ने दिया था। किसी को द्वंद्व में ललकारना धर्म युद्ध की तरह होता है अप्सरा। पराजित की, पराजित को हत्या करना बहुत बड़ा पाप होता है। वही तो मेरी परीक्षा थी। अगर मैं मूर्छित मकड़ा को मार डालता तो ब्रह्मदेव मुझे देवलोक चलने को निमंत्रण न देते। मकड़ा भी एक देवी है। उन्होंने तो कहा था कि वहाँ जी एट्टीन ने आतंक मचा दिया है। देवलोक में तो बड़े बड़े पराक्रमी होंगे, कोई तो कारण होगा जो ब्रह्मदेव प्रकृति के नियमों के विपरीत मुझे ले जा रहे हैं। अप्सरा का अपहरण मकड़ा ने किया था और मकड़ा को भेजा था तुर्कसेन ने पाताल में। कल्पदेश का राजा तुर्कसेन tausi का शत्रु है, जिसे वरदान प्राप्त है कि tausi उसे पराजित नहीं कर सकता। मकड़ा कल्पदेश की दैवी शक्ति है और तुर्कसेन मकड़ा के तिलिस्म में जा छिपा है, और उस तिलिस्म में केवल तुर्कसेन ही प्रविष्ट हो सकता है या फिर मकड़ा। अप्सरा, महल में तुम्हारी सुरक्षा का पूरा प्रबंध रहेगा। अब मैं नाग बाबा से मिलकर आता हूँ। tausi नाग बाबा के आश्रम में पहुंचा। आओ बस, तुमने अच्छा किया जो मकड़ा की मूर्छा टूटने से पहले वह स्थान छोड़ दिया अथवा कभी ना निकल पाते। क्या आप सब देख रहे थे? हाँ, तुम कहीं भी रहो मैं तुम्हें देख सकता हूँ। फिर आपने मेरी मदद क्यों नहीं की? वहाँ मेरी सारी गुप्त शक्तियाँ समाप्त हो गई थी। मकड़ा की देवभूमि में केवल देवलोक का वासी ही अपने गुप्त शस्त्र प्रयोग कर सकता है। वहाँ मेरी शक्तियाँ भी काम नहीं करती। मकड़ा के बारे में जानने के लिए पढ़े tausi और मकड़ा, जो कि आपको tausi की प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। नाग बाबा, मैं देवलोक में जी एट्टीन से महासंग्राम लड़ने जा रहा हूँ, मुझे आपका आशीर्वाद चाहिए। स्वामी ब्रह्मदेव ने तुम्हारी सहायता की है बस, अब तुम्हें भी उनकी सहायता करनी होगी। मेरा आशीर्वाद तुम्हारे साथ है। तब तक आप अप्सरा और मेरे पुत्र की रक्षा मकड़ा जैसे शैतानों से करते रहेंगे। वत्स, जब तक तुम्हारा पुत्र अज्ञात स्थान पर है तब तक तो कोई उस तक नहीं पहुंच सकता। वास्तविक संकट की घड़ी तो उसके नामकरण पर आएगी, जब वह सबके सामने प्रकट होगा। रहा अप्सरा का प्रश्न, तो अब अप्सरा की रक्षा कालू जिन करेगा। tausi ने स्वामी ब्रह्मदेव का स्मरण किया और फिर स्वामी प्रकट हो गए। स्वामी ब्रह्मदेव, मैं आपके साथ प्रस्थान के लिए तैयार हूँ। देवलोक से तुम्हारे लिए पुष्पक विमान आया है tausi। हे राजन, इस विमान यात्रा के समय तुम गहरी नींद सो, सो जाओगे, फिर देवलोक में ही जागोगे। ऐसा क्यों स्वामी? यह प्रकृति के नियमों के विपरीत है कि भौतिक शरीर वाले प्राणी को देवलोक का मार्ग पता लग जाए। पुष्पक विमान tausi को लेकर उड़ चला।
देवलोक में जी एटीन की जय हो जय हो। साथियों, हमने आज पिताश्री के पराक्रम से पहली विजय प्राप्त कर ली है। देवलोक के चक्रम राज्य पर हमारी विजय हुई है। पिताश्री, आप चक्रम राज्य के सिंहासन पर विराजे। चक्रम के देवराज को पेश किया जाए। थोड़ी देर में चक्रम राज्य के राज, राजा नेत्रपालम को पेश किया गया। राजा नेत्रपाल, तुम हमारे बंदी हो। सुनो देवराज नेत्रपाल, भूलोक, पाताल लोक और देवलोक में मेरी शक्ति अपराजित है, इसलिए मैं तीनों लोकों का सम्राट बनूँगा। जी एट्टीन के पास अठारह महाशक्तियाँ जिन्हें अठारह ब्रह्मास्त्र धारा की काट सकता है। देवलोक में मेरा पुत्र सिनूरा मेरा प्रतिनिधि राजा बनेगा और तुम्हें उसकी गुलामी स्वीकार करनी होगी। कदापि नहीं। अरे मूर्ख जी एट्टीन तो ये मत समझ कि तू पहला राक्षस है देवलोक को चुनौती देने वाला। तुझसे पहले तो अनेकासुरों ने देवलोक जीतने का सपना देखा और सब अंत में मारे गए। लेकिन मैं अमर हूँ नेत्रपाल। मेरे पुत्र ने अब मुझे मेरा वह गाउन भी ला दिया है जो भूलोक में एक पुजारी के पास था। अब भूलोक पर मेरी इच्छा के विपरीत मुझे कोई बुलाने पर मजबूर नहीं कर सकता। सुन जी एट्टीन, नेत्रपाल के राज्य को ना तो तू पराधीन बना सकता है, परंतु मेरे नेत्रों को नहीं। मैं अपने नेत्रों से न केवल भूत, वर्तमान, भविष्य देख सकता हूँ, बल्कि हज़ारों लाखों मील दूर तक भी देख सकता हूँ। इसलिए तो हमले, हमने तुम्हारी हत्या नहीं की। हम तुम्हें देवलोक के दरबार में सिनूरा का एक रत्न बनाकर रखेंगे। अनिष्ट है तुम्हारे लिए, घोर अनिष्ट होने वाला है तुम पर। हा हा हा, तुम नेत्रपाल को अधिक समय तक बंदी नहीं बना सकोगे। पाताल के सर्प देश से एक इच्छाधारी साहब तौसी देवलोक की ओर आ रहा है। तौसी? तौसी? तौसी देवलोक में? सेनूरा, तौसी को देवलोक की सीमा से वापस खदेड़ो। जो आज्ञा पिताश्री। सेनूरा का विमान उड़ चला। इस बार मैं इस इच्छाधारी को ऐसा सबक सिखाऊँगा कि सारा ब्रह्मांड काँप उठेगा। तौसी का पुष्पक विमान देवलोक की ओर चला आ रहा था और तौसी सुप्त अवस्था में था। कुछ घटने वाला है, इसलिए मुझे अदृश्य हो जाना चाहिए। मैं इसके विमान को तहस नहस कर डालूँगा। वो रहा तौसी का पुष्पक विमान। संभाल मेरा वज्रास्त्र। तौसी देख तेरे विमान के कितने टुकड़े होते हैं। भड़ाम! हैं, किसने मेरा शस्त्र तोड़ दिया? अग्नि बाणों की बौछार से इसे जलाकर राख करता हूँ। सक सक सक, कट कट कट। मेरे सब तीर कटकर गिर रहे। अदृश्य वार करता है। अब मैं और मेरा विमान अदृश्य है। मैं उसके निकट पहुँचता हूँ। ओह, ये तो आराम से सो रहा है। फिर मेरे आक्रमण की काट कौन कर रहा है? इसके विमान में उतरता हूँ। ठाक।
सिनूरा नीचे गिरा तो उड़ता हुआ अपने विमान में आ, आ गया। मुझे कोई देख रहा है। इस विमान में कोई और भी है जो अदृश्य है। सिनूरा ने जी एट्टीन को सूचित किया। पिताश्री, इस विमान में तौसी तो सो रहा है और कोई दूसरी शक्ति रक्षा कर रही है। ज़रूर वह अदृश्य ध्वज होगा। प्रकट शस्त्र का प्रयोग करो सिनूरा। परंतु पिताश्री, प्रकट शस्त्र छोड़ने के बाद तो मैं भी अदृश्य नहीं हो सकता। तुम मेरे पुत्र हो, छल कपट से नहीं, पराक्रम से लड़ो। चल मेरे प्रकट शस्त्र, अब कोई शक्ति अदृश्य नहीं रह सकती। प्रकट शस्त्र छूटते ही पुष्पक विमान में स्वामी ब्रह्मदेव प्रकट हुए। ओह, स्वामी ब्रह्मदेव! जब तक तौसी निंद्रा में है और देवलोक की सीमा में प्रविष्ट नहीं होता, इसकी रक्षा करना मेरा धर्म है और मैं उसे देवलोक की सीमा में प्रविष्ट नहीं होने दूँगा। स्वामी ब्रह्मदेव मार्ग से हट जाओ, अन्यथा मैं तुम्हारी भी तुम्हारा भी खात्मा कर दूँगा। मैं प्राणों की आहुति देकर भी हट नहीं सकता। ये मत भूलो ब्रह्मदेव कि बड़े बड़े देवी देवताओं को हमने अपने महल में बंदी बनाया हुआ है। उन सब की मुक्ति का समय आ गया है। अब मैं तुम्हारे गुरु मंत्र का जाप करके प्रहार करूँगा। देखता हूँ तुम उसे कैसे रोकोगे। सिनूरा ने गुरु मंत्र का जाप किया। ओम सा ओम ओम स्वाहा। है, विमान तो बादल में छिप गया। बिना दृष्टि में आए किस प्रकार प्रहार करूँ? मगर मैं भी इस बादल का पीछा नहीं छोड़ने वाला। अब तो बादल देवलोक की सीमा में बढ़ रहा है। पिताश्री, मैं बादल में छिपा है, इसलिए मैं उस पर वार नहीं कर पा रहा हूँ। सिनूरा, कोई भी बादल किसी विमान को इस तरह छिपाकर एक दिशा में नहीं बढ़ सकता। यह दृष्टि भ्रम है। दृष्टि भ्रम? तो क्या ब्रह्मदेव ने फैलाया ये जाल? अगर ये सम्मोहन है तो अभी इसे काटता हूँ। चल सम्मोहिनी, खोल दे पर्दा। साय साय। है, ये तो स्वामी ब्रह्मदेव अकेला उड़ा जा रहा है और इसी के शरीर से बादल का धुआँ निकल रहा है। स्वामी ब्रह्मदेव देवलोक के एक पर्वत पर उतर गए। मैं सिनूरा को तौसी के मंत्रों से अलग करने में सफल हो गया हूँ, लेकिन मुझे यह धोखा पसंद नहीं आया ब्रह्मदेव। बता तौसी का विमान किस दिशा में गया है? अरे राक्षस पुत्र, अब तौसी देवलोक में आ चुका है। मेरा सूक्ष्म शरीर उस यान का संचालन कर रहा है। मैं आज ब्रह्म हत्या करूँगा, तेरा गुरु मंत्र पढ़कर वार करूँगा। देखता हूँ तौसी कैसे रोकता है। ओम स्वाहा। अब मुझ पर कोई सम्मान भी नहीं चला सकता। देख, ये चक्र तेरा सिर काट डालेगा। हे गुरुदेव, तुम्हारे मंत्रों से सज्जित शस्त्र को मैं काट नहीं सकता। स्वामी ब्रह्मदेव का शरीर सिर कट कर गिरा और अब मैं तेरा शरीर छलनी कर दूंगा। सक सक सक। अब मैं देखता हूँ तौसी की रक्षा देवलोक में कौन करता है। मेरा सूक्ष्म शरीर तौसी का पुष्पक विमान लेकर शीघ्र मेरे पास पहुँच। तौसी जाग चुका था। हैं, मैं कहाँ हूँ? ये पहाड़ क्या मैं देवलोक में हूँ? हे राजन, इधर मेरे पास आओ, यहाँ। स्वामी, आप इस स्थिति में? राजन, मेरी अकाल मृत्यु का समय आ गया। कुछ ही समय बाद मैं इस लोक से प्रस्थान कर जाऊंगा। किसने की आपकी हत्या? सिनूरा ने मेरे गुरु मंत्र की आड़ लेकर वार किया राजा।
यूँ तो मैं अपने प्राण अपनी इच्छा से ही त्याग दूँगा। गुरु मंत्र का गुरु मंत्र का आदर करते हुए मुझे ये शरीर अब त्यागना ही होगा। सुनो, ध्यान से सुनो राजन, देवलोक में बहुत बड़ा संकट मंडरा रहा है। जी एट्टीन और सिनूरा ने अधिकांश देवी देवताओं के गुरु मंत्र सिद्ध कर लिए हैं और जो देवगण अभी सुरक्षित हैं, वे सुमेरु पर्वत की काल कंदरा में जा छुपे हैं। जी एट्टीन अंतिम आक्रमण इस पर्वत पर करेगा। इन्हें पराजित किए बिना वह देवलोक विजेता नहीं बन सकता। जी एट्टीन और सिनूरा ने जिस तरह हमारे गुरु मंत्र सिद्ध किए हैं, उन्हें उसी स्थान पर नष्ट किया जा सकता है जहाँ उसने उसके बेटे ने तप किया। वह स्थान सुमेरु पर्वत का काला अखाड़ा है। मुझे यह वरदान प्राप्त है कि जो भी मेरी मौत का कारण बनेगा उसका संहार मेरी हड्डियों से होगा। इसलिए तुम मेरी हड्डियों से शस्त्र बनाकर देवलोक को बचा सकते हो। देवलोक के राजा सुमेरु को मैं तुम्हारे बारे में बता चुका हूँ। वह तथा उसकी सेना तुम्हारी सहायता करेंगे। स्वामी ब्रह्मदेव, मैं आपकी सौगंध खाकर कहता हूँ, जिसने आपकी हत्या की मैं उसे जीवित नहीं छोड़ूँगा। सावधान सिनूरा, मैं आ रहा हूँ। राजन, मैं अपना शरीर विसर्जित कर रहा हूँ। मेरी हड्डियाँ समेट कर शस्त्र निर्माण कर लो। ओम। स्वामी ब्रह्मदेव का शरीर विसर्जित हो गया और हड्डियों का पंजर शेष रह गया। सिनूरा वापस जी एट्टीन के पास पहुँचा। पिताश्री, तौसी का विमान तो देवलोक से वापस लौट चुका है और अगर वह देवलोक में आया है तो अब उसकी कोई रक्षा नहीं कर सकता, क्योंकि मैंने उसके रक्षक ब्रह्मदेव का वध कर डाला है। क्या तूने गुरु मंत्र की आड़ लेकर ब्रह्मदेव का वध किया? हाँ पिताश्री, इसके बिना कोई चारा भी ना था। बहुत बड़ा अनर्थ कर दिया तूने। स्वामी ब्रह्मदेव को यह वरदान प्राप्त था कि उसका वध करने वाला उसी के शरीर से मारा जाएगा, परंतु शरीर वह तो मर चुका। मुझे तुरंत उस जगह पहुंचना चाहिए जहाँ ब्रह्मदेव ने शरीर छोड़ा। जब तक मैं लौट कर नहीं आता, तू मेरी दस शक्तियों के व्यू में रहेगा। पुत्र की रक्षा करना मेरा पहला कर्तव्य है। मेरे दसों शक्तियों के व्यू को देवलोक में कोई नहीं तोड़ सकता। उधर अदृश्य ध्वज, तुम्हारी दृष्टि से छिपकर कोई अदृश्य शक्ति यहाँ नहीं पहुँच सकती। तुम प्रहरी बन जाओ, मैं इन हड्डियों से शस्त्र निर्माण करता हूँ। यदि इधर कोई आता दिखाई दे तो तुरंत मुझे खबर कर देना। ब्रह्मदेव की हड्डियों ने तौसी हड्डियों से तौसी शस्त्र निर्माण करने लगा। सिनूरा की रक्षा के लिए जी एटीन अवश्य विकट प्रबंध कर रहा होगा। कुछ समय बाद ही, हे महाबली, जी एटीन आकाश मार्ग से उड़ता इसी ओर आ रहा है। क्या अदृश्य रूप में आ रहा है? हाँ महाबली, आने दो। अदभ्य अदृश्य रूप में जी एटीन उसी स्थान पर पहुँच गया। पुष्पक विमान इसी पर्वत पर है, इसका मतलब तौसी आ चुका है। ओह, यहाँ तो ब्रह्मदेव की चिता जल रही है। ओम शांति। स्वामी ब्रह्मदेव, मैं तुम्हारी चिता की सौगंध खाता हूँ, तुम्हारे हत्यारे सिनूरा को जीवित नहीं छोड़ूंगा और मेरा प्रण है कि मैं उसे कल सूर्यास्त से पहले खत्म कर दूंगा। यदि मैं अपनी प्रतिज्ञा में असफल रहा तो अपनी चिता जलाकर अपने प्राणों की आहुति दे दूंगा। मर गया अपनी ही मौत। हा हा हा, तूने प्रतिज्ञा करके अपनी मौत स्वयं बुला लिया तौसी।
अर्जुन ने भी अपने पुत्र के हत्यारे जयद्रथ को बांधने के लिए ऐसी ही प्रतिज्ञा की थी। वही इतिहास देवलोक में फिर दोहराया जाएगा। अंततः प्रतिज्ञा करने वाला मारा जाएगा। अब देखता हूँ तुझे कौन सा कृष्ण बचाता है। जी एट्टीन, तू अपने पुत्र को मेरे हाथों नहीं बचा सकता। सुन तौसी, मैं देवलोक, भूलोक और पाताल लोक का विजेता बनूँगा। ये मेरा संकल्प है। मेरे जीते जी ये नहीं हो सकता जी एट्टीन। मैं भी तेरी मौत के बाद ही विजय अभियान शुरू करूँगा। कुछ देर बाद तौसी शस्त्र बनाकर अदृश्य ध्वज के पास पहुंचा, जो तौसी के रूप में चिता जला रहा था। अदृश्य ध्वज, जी एट्टीन कहाँ है? वह यहाँ से चला गया। जी एट्टीन ने सिनूरा को अपनी दस शक्तियों के व्यू में छिपा दिया था। कल से सूर्यास्त तक सिनूरा इस व्यू में रहेगा, जिसे कोई नहीं तोड़ सकता। देवलोक के सब राक्षस इस व्यू के चारों तरफ दीवार बनकर खड़े रहेंगे। तौसी से सबसे पहले सिनूरा इस व्यू से तब बाहर आएगा जब तौसी चिता में जल चुका होगा। मैं अपने बेटे को जयद्रथ की तरह भूल नहीं करने दूंगा। तौसी से सबसे बड़ी गलती ये हुई कि उसने ब्रह्मदेव का शरीर ही जला डाला। समाचार यह है कि तौसी का विमान इसी ओर आ रहा है और उसके पीछे पीछे सुमेरु पर्वत से देवसेना भी चल पड़ी है। इसका मतलब देवगणों ने भी अब निर्णायक युद्ध लड़ने का फैसला कर लिया है। ओह, ये तौसी के तीरों की बौछार है। सन सन। उसने आक्रमण की घोषणा कर दी है। मैं भी जवाब देता हूँ, हम तैयार हैं। देवलोक की सेना का नेतृत्व राजा सुमेरु कर रहे थे। सिनूरा व्यू में जा छिपा है। अब राक्षसों को राक्षसों की आधी सेना और जी एट्टीन की दस शक्तियाँ सिनूरा को बचाने में लगी हैं। इसलिए जी एट्टीन को पराजित करने का इससे उत्तम अवसर नहीं मिलेगा। बड़े चलो बहादुरों। उधर तौसी ने आक्रमण कर दिया। आक्रमण, आक्रमण, खन खन खन, खड़ाक खड़ाक, बड़ा बड़ा। ले मारा वज्रास्त्र। ये रही इसकी काट। खन खन, साय ताक। तौसी ने अग्नि बाणों की बौछार कर दी। सक सक सक। मैं आग बुझाने वाला शस्त्र फेंकता हूँ। अब तौसी के विमान को मार गिराता हूँ। चल मेरी ग्यारहवीं शक्ति, तो हर प्रकार की लौकिक और अलौकिक मशीनरी को बर्बाद कर सकती है। ओह, मेरा विमान टूट गया। विमान युद्ध भूमि के बीच गिर रहा है और ये रहा मेरा वह शस्त्र जिससे तू युद्ध भूमि में रूप नहीं बदल सकता। जी एट्टीन ने रणभूमि को बांध दिया है, इसलिए मैं रूप नहीं बदल पा रहा हूँ। तौसी का विमान रणभूमि के मध्य गिरा। घेर लो उसे। तौसी तुम्हारे बीच में घेरे में है। ठाक ठाक टिशुम।
साय साय, खन खन। राजा सुमेरु की सेना भी पहुँच गई। बड़ो देव सेना, महाबली तौसी को घेरे से मुक्त करना है। आक्रमण! मैं इस देव सेना को मज़ा चखाता हूँ। सुमेरु देव, इस बार मैं आर पार की लड़ाई लड़ूँगा और तुम्हें देव सेना सहित वापस भागने का अवसर नहीं दूँगा। तू मेरी तूफानी शक्ति है। करण करण। शक्ति बाण छूटते ही देवसेना तूफ़ान में घिर गई। मैं इस तूफ़ान का रुख तेरी तरफ़ मोड़ दूँगा जी एटीन। साय साय। इन पर शोले बरसाता हूँ। ये आग और तूफ़ान का खेल बहुत पुराना हो चुका है जी एटीन। देख, मेरे बाणों से तेरी आग भी बुझ रही है। सक सक सक। देवसेना तो आगे बढ़ती आ रही है। मुश्किल यह है कि मेरी दस शक्तियाँ तो सिनोरा की व्यू रचना में लगी हैं और तौसी उसी व्यू की तरफ़ बढ़ रहा है। कड़ाक तड़ाक। बची हुई आठ शक्तियों में से चार को तो मैं प्रयोग कर चुका हूँ। देवसेना के सामने मायावी युद्ध रचना करता हूँ ताकि वह नकली युद्ध में फंसी रहे और फिर मैं तौसी को रोकता हूँ। चल मेरी मायावी शक्ति बना दे नकली युद्ध की सेना। देवसेना जी एटीन की मायावी सेना से लड़ने लगी। खट खट खट। मेरी एक डमी जी एटीन देवसेना से लड़ रहा है। अब मैं तौसी से निपटता हूँ, जिसने मेरी राक्षस सेना में महाप्रलय बचा दी है। ठाक टिशुम तड़ाक टन टन कड़ाक। जब तक मैं जी एटीन का रक्षा कवच नहीं काटता, तब तक मेरा शस्त्र उस पर वार नहीं कर सकता। इसका रक्षा कवच काटने के लिए स्वामी ब्रह्मदेव की हड्डियों का कवच तोड़ शस्त्र प्रयोग करता हूँ। मेरा रक्षा कवच टूट कर गिर गया। तौसी के पास ऐसा कोई शस्त्र नहीं था। चटाक! तौसी की सब गुप्त शक्तियों और शस्त्रों का ज्ञान तो मुझे प्राप्त हो चुका है। फिर ये कौन सा शस्त्र था? जी एटीन युद्ध में तूने अब तक सात शक्तियों का प्रयोग कर लिया है। अब तो इनका दोबारा प्रयोग नहीं कर सकता। बची हुई आठवीं शक्ति प्रकट कर, क्योंकि तेरी दस शक्तियाँ तो सिनोरा को बचाने में लगी हैं। ये रही मेरी आठवीं शक्ति। देख मेरा विशाल रूप। हा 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 हा। अब मैं तुझे भूलोक पर फेंक दूँगा। साय। जा, अब तू भूलोक पर जा गिरेगा। ओह, मैं अपना रूप नहीं बदल पा रहा हूँ। ये क्या हो गया? और अब मैं देवसेना को कुचलता हूँ। खा जाऊँगा सबको। देवसेना में भगदड़ मच गई। ओह, ये तो देवसेना को कुचलता सुमेरु पर्वत की ओर बढ़ रहा है। सुमेरु पर्वत की रक्षा करो। देवलोक में प्रलय आएगी अब। आकाश पर कलाबाजियाँ खाते तौसी को एकाएक गिद्ध ने थाम लिया।
हैं, तुम देवलोक में? राजन, आपको देवलोक में ले जाने से पहले ब्रह्मदेव मुझे भी मिले थे। यह उस समय की बात है जब आप मकड़ा भूमि की ओर प्रस्थान कर चुके थे। मैंने भी मंत्रों की सहायता से ब्रह्मदेव को याद किया। उस समय मैं मक्कड़ जाल में फंसा था। ओम ब्रह्मदेवा नमः। मैं उपस्थित हूँ ऋषिराज गिद्ध, आँखें खोलो, मुझे उस जाल से मुक्ति करें, मुक्त करें देव। तथास्तु। सुनो गिद्ध, आने वाले समय में देवलोक में महासंग्राम होगा और तौसी इस संग्राम का नायक बनेगा। तुम में वह प्रतिभा है कि तुम देवलोक तक उड़ान भर सकते हो, केवल मार्ग नहीं जानते। महासंग्राम में तौसी को यदि कहीं संकट उत्पन्न हो तो तुम उड़ान भरकर उसकी मदद करोगे और ये पूरा संग्राम तुम इसी स्थान से देखोगे। संग्राम के बाद तुम पुनः देवलोक का मार्ग भूल जाओगे। मैं आपकी इच्छा का पालन करूंगा स्वामी। बस मैं ये युद्ध देख रहा था और जैसे ही मैंने देखा तो मैं भूलोक की ओर फेंक दिया गया, मैं उड़ चला। क्या तुम अब भी संग्राम देख रहे हो? हाँ राजन, जी एट्टीन इस समय सुमेरु पर्वत पर पहुंच चुका है। मुझे उसी जगह ले चलो। राजन, तुम भी विकराल मंत्र जानते हो, उसका प्रयोग करके जी एट्टीन की वह अंतिम शक्ति काट सकते हो। जी एट्टीन ने रणभूमि को बांध दिया था, जिसके कारण मैं रूप न बदल सका, मगर अब मैं अपनी शक्तियों का उपयोग कर सकता हूँ। वह देखिए राजन, वह सुमेरु पर्वत उठा रहा है। हा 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 हा। मैं इस पर्वत को उठाकर सब देवों को बाहर निकलने के लिए विवश कर दूंगा। गिद्ध ने तौसी को सुमेरु पर्वत पर उतार दिया। अब मैं विकराल रूप धारण करके इस पर्वत का भार बढ़ाता हूँ। जय महादेव। है, पर्वत का भार बढ़ने लगा है। तौसी के भार बल बढ़ाने से पर्वत उसी स्थान पर वापस जम गया। जी एटीन, मैं हूँ विकराल तौसी। अब मैं तुझे मल्लयुद्ध के लिए ललकारता हूँ। कौन है वह जिसने हम इस पर्वत का भार बढ़ाया? सुमेरु राजा ने तौसी को उपाय बताया। इसे लाल मैदान में पटक दो राजन, वहां यह गुरु मंत्र भूल जाएगा। तड़ाक टिशुम धड़ाम ठाक ठाक। हे देवगणों, अब क्या सोच रहे हो? शत्रु हमारे पर्वत पर है, उसे बंदी बना लो। जब तक उस लाल मैदान में उसका रक्त नहीं गिरता, हम उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। लाल मैदान पर उसका रक्त गिरते ही वह सब गुरु मंत्र भूल जाएगा, क्योंकि उसने इसी मैदान में गुरु मंत्र की तपस्या की थी। ठाक तड़ाक। लड़ते लड़ते तौसी जी एटीन को लाल मैदान पर ले गया। ब्रह्मदेव का रक्त शस्त्र प्रयोग करो राजन, जो तुमने उन हड्डियों से बनाया था। सवाक। ये तो ब्रह्मदेव की हड्डी से बिना शस्त्र है जो मुझे लगा है। खून टपकते ही जी एटीन गिर पड़ा। इसका मतलब तौसी ने हड्डियों के शस्त्र बना लिए थे। जी एटीन के गिरते ही लहू टपकते ही देवगण कंदरा से बाहर आ गए। अब तू हमारे गुरु मंत्र को भूल चुका है जी एटीन, इसलिए हम तुझे बंदी बनाते हैं। सवाक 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 सवाक। जी एटीन अपने वास्तविक आकार में सिमट गया। तौसी भी अपने आकार में आ गया। हे महाबली इच्छाधारी, समय बीता जा रहा है, आप अपना प्रण पूरा करें। ओह, मुझे तो सूर्यास्त से पहले सिनूरा का वध करना है। चलो गिद्ध, मुझे उस स्थान पर ले चलो जहाँ व्यू बना है।
यही व्यू है राजन, मुझे व्यू के ऊपर ले चलो। है, ये कैसा कोहरा छाया है? यहाँ कुछ भी तो नज़र नहीं आता। यहाँ ऊपर से कुछ नज़र आ ही नहीं सकता। ये व्यू की एक शक्ति है और ये है व्यू द्वार। अब ब्रह्मदेव के शस्त्रों का प्रयोग करके तोड़ द्वार तोड़ डालो राजन। करण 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 या ये सुनूरा की सेनाएँ हैं। सक सक सक। ब्रह्मास्त्र छोड़ा तौसी ने। करण करण टन ठन ठन। एक और द्वार ध्वस्त किया तौसी ने। थड़ाम। दूसरा द्वार भी ढह गया है। वह इसी तरह के दस द्वारों के भीतर छिपा है। देखो, तीसरे द्वार से जी एट्टीन की अग्नि सेना बाहर आ रही है और हर तरफ आग ही आग, रास्ता बंद हो गया। स्वामी का एक और शस्त्र अग्निनाशक चक्र। जी एट्टीन की शक्तियों का संहार करता तौसी एक के बाद एक द्वार तोड़ता गया। कड़ाक। और अब अंतिम द्वार है। शीघ्र कीजिए राजन, सूर्यास्त होने वाला है। ठहरो, इस द्वार को तोड़ने से पहले तुम्हें मेरा वध करना होगा। हे नारी, तुम कौन हो? मैं इसी देवों की धरती पर पैदा हुई देवकन्या हूँ और मैं सुनूरा की माँ शानू हूँ। अपने पुत्र की रक्षा के लिए प्राणों की बलि देने आई हूँ। धन्य है ऐसी माँ, पुत्र राक्षस होते हुए भी उसके लिए प्राणों का बलिदान। हे राक्षस माता, तूने एक बार अपने पुत्र को सर्पलोक में मेरे अपहरण के लिए भेजा था। हाँ, क्योंकि तुमने मेरे पति की हत्या कर डाली थी। चलाओ स्वामी ब्रह्मदेव की हड्डियों का शस्त्र मुझ पर, रुक क्यों गए? मैं किसी नारी पर वार नहीं करता राक्षस माता, इसलिए मेरे मार्ग से हट जाओ। अपने कायर पुत्र से कहो कि वह बाहर निकले और मेरा सामना करे। अगर तुम्हें अपनी शक्ति पर इतना ही घमंड है तो ब्रह्मदेव के शस्त्र मेरे कदमों पर फेंक दो। लड़ना है तो अपने पराक्रम से लड़ो। राक्षस माता, ये रहा स्वामी ब्रह्मदेव की हड्डियों का अंतिम शस्त्र। अब अपने बेटे को बाहर निकालो। हा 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 हा। ये शस्त्र अब तेरे, अब मेरे बेटे के हाथों में होगा। देख, सूर्यास्त हो रहा है, अब अपनी प्रतिज्ञा पूरी कर। याद रख, मेरा पुत्र तब तक वैसी गलती नहीं करेगा जैसी गलती जयद्रथ ने की थी। तेरी चिता जलने के बाद ही बाहर आएगा। सचमुच सूर्यास्त होने लगा था। सूर्यास्त होता देख तौसी अपना प्रण पूरा करने चल पड़ा। गिद्ध, तुम साक्षी हो, मेरे साथ छल हुआ है, अन्यथा मैं अंतिम द्वार भी ध्वस्त कर देता। राजन, हम वापस लौट चलते हैं, अपने प्रण को भूल जाइए। नहीं ऋषिराज, ऐसा असंभव है। कुछ देर बाद मैं आपके आत्मदाह का ऐसा बदला लूंगा कि देवलोक कांप उठेगा। अब तुम यहाँ से दूर चले जाओ। उधर पुत्र सिनुरा, ब्रह्मांड में यही एक शस्त्र है जो तेरा वध कर सकता है। तौसी अब चिता में जल रहा है, मैं देख कर आ रहा हूँ। दूत ने खबर दी। जाओ सिनुरा, उसे अलविदा करके आओ। चिता के चारों ओर लपटें उठ रही थी। तुम्हारी रक्षा करने को कोई कृष्ण नहीं आया तौसी। और आता भी कैसे? मेरी माँ की दैविक शक्तियों के सामने माया जाल नहीं फैलाया जा सकता। तौसी चिता में जलकर राख हो चुका। अब देवलोक, भूलोक और पाताल लोक की विजय में हमें कोई नहीं रोक सकता।
तड़ाक! है, ये कौन है? ठाक! सड़ाक! तौसी ने अपनी मणि का प्रकाश फैला दिया। हा हा हा, देख मैं तौसी हूँ, मैं अपनी मणि के प्रकाश में तेरा वध करूँगा। और अब स्वामी ब्रह्मदेव का अंतिम शस्त्र भी तेरे हाथों से निकलकर मेरे हाथों में आ गया। तो तो क्या तुम्हारा प्रण झूठ था? सुन राक्षस के पुत्र, जो तू देख रहा है वह सच है। मेरा कोई प्रण झूठा नहीं होता। मैंने स्वामी ब्रह्मदेव से तेरे वध का प्रण किया था, परंतु जिसे तेरे बाप जी एट्टी ने चिता पर प्रण करते देखा था वह मैं नहीं था। मैं लक्ष्य प्राप्ति के लिए अपने भीतर की छह शक्तियों में से एक को गंवाया। चिता में भस्म होने वाला मैं नहीं, पाणी ध्वज था। और अगर मैं ये चाल ना चलता तो कभी भी उसे बाहर ना आता। और चिता पर प्रतिज्ञा करने वाला भी मेरा वही इच्छाधारी पाणी ध्वज था। मुझे गर्व है पाणी ध्वज पर, जो मेरे लक्ष्य के लिए शहीद हो गया। तूने ब्रह्म हत्या की है सिनूरा, जिसकी तूने हत्या की उसी के शस्त्र से तेरी मौत होगी। नहीं, जिस व्यू में तू छिपा था उसे तोड़ना आसान ना था, तब तू शायद बच सकता था, मगर अब तेरी मौत का समय आ गया है। करण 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 कड़ाक आ! चलिए राजन, हम सूर्योदय से पहले अपने लोक पर पहुंच जाएंगे। सिनोरा की मौत के साथ मेरा और पाणी ध्वज का प्रण भी पूरा हो गया। अब हम प्रस्थान करते हैं। तौसी ने मणि अपने मुंह में रख ली। तौसी वापस लौट रहा था, तभी आकाश में एक गर्जना हुई। सुन तौसी, तूने मेरे पुत्र की हत्या की है, इसका बदला तेरे पुत्र से लिया जाएगा। ये आवाज़ किसकी है? राक्षस माता शानू आकाशवाणी कर रही हैं। उस दिन का इंतजार कर जब तेरे पुत्र का नामकरण संस्कार होगा। उस दिन जी एटीन सृष्टि का इतिहास बदलने तेरी सरजमी पर अवश्य आएगा। ऋषिराज गिद्ध, लगता है मेरे पुत्र के नामकरण पर कोई बड़ा, बहुत बड़ा संकट आने वाला है। मैं भी सर्वदेश में ऐसे व्यू की रचना करूंगा कि कोई भी शत्रु मेरे पुत्र की छाया तक ना पहुंच सके। उधर देवलोक में राज दरबार में सुमेरु राजा, तौसी के उपकार को देवलोक सदैव याद रखेगा। हम तुझे आशीर्वाद और वरदान देते हैं कि तुझे परास्त करने वाला तीनों लोकों में कोई ना होगा। और फिर दोनों देवलोक की सरहद पर अकस्मात बेहोश हो गए और जब होश आया तो वो धरती पर थे। अरे, हम धरती पर कैसे पहुंचे? स्वामी ब्रह्मदेव ने सच कहा था, देवलोक सुप्त अवस्था में ही आया जाया जा सकता है। सब कुछ सपना लग रहा है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं तौसी सीरीज़ की अगली कॉमिक तौसी और जुगनू में। तब तक के लिए धन्यवाद।